Hello guys, welcome back to once again. और आज हम फिर से बात करेंगे TVS की jupiter 110 के लेटेस्ट 2024 मॉडल के बारे में। जो स्क्रीन पे आप कलर देख पा रहे होंगे ये है इसका star light blue colour variant. इसके अलावा इसमें आपको पांच कलर वेरिएंट और मिल जाएंगे, जिसका review आपको बहुत ही जल्द इसी चैनल पे देखने को मिलेगा, तो चैनल को SUBSCRIBE करके रखिएगा। 2024 की इस new launch TVS Jupiter 110 में आपको कई सारे नए अपडेट देखने को मिलने वाले हैं। पूरी की पूरी स्कूटी को न्यू डिजाइन की कर दी गई है और जो इसमें अपडेट किए गए हैं वो काफी ज्यादा अट्रैक्टिव अपडेट इसमें कर दिया गया है, जिसकी जरूरत भी थी इस स्कूटर में। और ये फर्स्ट इन सेगमेंट ऐसी स्कूटी हो जाती है जिसमें इतने सारे Features आपको मिलने वाले हैं। तो इसके बारे में हम आज पूरा डिटेल से बात करेंगे, तो वीडियो के साथ अंत तक बने रहिएगा। सबसे पहले हम बात करेंगे प्राइस की। तो गौर कर लीजिएगा, jupiter 110 को टोटल चार वेरिएंट में लॉन्च किया गया है। ये इसका तीसरा वेरिएंट है जिसमें आपको ड्रम ब्रेक के साथ स्मार्ट एक्स कनेक्टिविटी मिलती है। और अगर हम इस वेरिएंट की प्राइस की बात करें, जो स्क्रीन पे आप देख पा रहे होंगे, तो करंट में इसकी जो ऑन रोड प्राइस है वो आपको one lakh three thousand to one lakh five thousand rupees, एक लाख तीन हजार से एक लाख पांच हजार रुपए के बीच में कंप्लीट ऑन रोड प्राइस मिल जाएगी प्रयागराज यूपी की। अब इस प्राइस में आपको क्या स्कूटर में मिलता है उसमें हम फोकस करते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले देख लीजिए, ब्लैक और ब्लू कलर का कॉम्बिनेशन आपको मिल जाएगा, डुअल टोनिंग जैसा फिनिश आपको मिल जाएगा। स्टार लाइट ब्लू के साथ ब्लैक कलर का कॉम्बिनेशन आपको हेडलैम्प के ऊपर देखने को मिल जाएगा और मेन हेडलैम्प आपको full LED supported headlamp मिलने वाला है। स्ट्रॉन्ग विजिबिलिटी आपको प्रोवाइड करता है। यहाँ सेंटर में थ्री डी एम्बल्ड हॉर्स का सिंबल मिल जाएगा, लोगो मिल जाएगा क्रोम फिनिश के साथ में। जो इसकी बॉडी है वो आपको फाइबर की देखने को मिलेगी और यहाँ पे आपको इसका अट्रैक्टिव चीज देखने को मिलेगा। यहाँ पे आई गो असिस्ट टेक्नोलॉजी की ब्रांडिंग आपको मिल जाती है। ये क्या है मैं आपको बता दूं, जैसे आप हीरो की बाइक चलाते हैं उसमें I three S technology होती है, वैसे ही सेम इसमें आपको आई गो असिस्ट टेक्नोलॉजी देखने को मिलने वाली है, जो कि फ्यूल कंजप्शन को और ज्यादा बेहतर कर देता है। यहाँ ऊपर आपको एलईडी डीआरएल लाइट देखने को मिल जाएगा, जो कि इस स्कूटर का एक आइकन है, मतलब काफी ज्यादा प्रीमियम लगता है। जो इसका डीआरएल लाइट है उसे देखकर आपको इलेक्ट्रिक व्हीकल वाली फीलिंग आने वाली है, बट ये इलेक्ट्रिक व्हीकल नहीं है, इस चीज का नोटिस कर लीजिएगा। डीआरएल लाइट काफी प्रीमियम क्वालिटी का इसमें रखा गया है। इसी में आपको इंटीग्रेटेड साइड इंडिकेटर भी देखने को मिलेगा, यानी डीआरएल लाइट और जो इसके इंडिकेटर है वो आपको इंटीग्रेटेड ही इसी में देखने को मिलेंगे। फ्रंट का जो फेंडर है ये आपको मेटल का मिलेगा, काफी अच्छी ड्यूरेबिलिटी आपको मिल जाएगी। फ्रंट के सस्पेंशन में आपको टेलीस्कोपिक हाइड्रोलिक सस्पेंशन देखने को मिल जाएगा, जिसके साइड में आपको साइड रिफ्लेक्टर भी मिल जाएगा और 130 mm का ड्रम ब्रेक आपको इसमें मिल जाएगा। गौर कर लीजिएगा, इसमें आपको डिस्क वेरिएंट भी मिलेगा, बट उसकी प्राइस आपको इसकी प्राइस से लगभग तीन से पांच हजार रुपए ज्यादा देखने को मिलेगी। 90 बाई 90 के 12 इंच के ट्यूबलेस टायर इसमें आपको मिल जाएंगे और जो इसमें एलॉय व्हील है वो आपको ब्लैक कलर का मिल जाएगा। ट्यूबलेस टायर 12 इंच का रखा गया है, टायर साइज भी आपको काफी बेहतर मिल जाएगी, ब्रेकिंग क्वालिटी भी काफी बेहतर मिलेगी। डिस्क वेरिएंट लेंगे तो उसमें आपको 200 mm का डिस्क ब्रेक देखने को मिल जाएगा। ब्रेकिंग वगैरह काफी बेहतर रखी गई है। अब यहाँ हैंडल पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको मिल जाता है पार्किंग ब्रेक, ये भी काफी सही चीज है। और यहाँ पे आपको स्मार्ट एक्स कनेक्ट की ब्रांडिंग भी मिल जाती है स्टिकरिंग में। अब अगर आप इसका मीटर कंसोल देखते हैं तो मीटर कंसोल इस स्कूटर का काफी अपडेटेड कर दिया गया है। यहाँ पे फुल डिजिटल मीटर कंसोल अब आपको मिलने वाला है, जिसमें आपको welcome note भी मिलने वाला है। यहाँ पे मीटर कंसोल देख लीजिए, कलरफुल डिस्प्ले के साथ क्लियर ब्लैक डिस्प्ले का मीटर कंसोल आपको मिल जाएगा, जिसमें आपको हेलमेट रिमाइंडर इंडिकेटर भी मिल जाता है। मतलब अगर आपने हेलमेट नहीं लगाया है तो ये आपको रिमाइंड कराएगा कि आपने हेलमेट नहीं लगाया है। उसके साथ ही इसमें आपको welcome note मिल जाता है, प्लस ब्लूटूथ कनेक्टिविटी भी आपको मिल जाएगी। तो ब्लूटूथ से कनेक्ट करने के बाद आप इसमें call alert, SMS alert, turn by turn navigation, ये सारे Features का भी आप आनंद ले पाते हैं। बाकी मीटर कंसोल में आपको odometer, tachometer, trip meter, low fuel indicator, watch, distance to empty, average fuel consumption, average mileage indicator, ये सारे Features आपको इसके मीटर कंसोल में मिल जाएंगे। तो मीटर कंसोल काफी ज्यादा अपडेटेड कर दिया गया है। मीटर कंसोल के सराउंडिंग में अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको कार्बन फाइबर जैसा टेक्सचर देखने को मिल जाएगा, बट गौर कर लीजिएगा ये सिर्फ एक टेक्सचर है, कार्बन फाइबर नहीं है, जो कि देखने में काफी प्रीमियम फील प्रोवाइड करता है। लेफ्ट हैंडल बार पे इंटीग्रेटेड स्विचेस मिलते हैं, low beam, high beam, passing switch, नीचे आपको साइड इंडिकेटर स्विच और हॉर्न स्विच मिल जाता है। और इसी में इंटीग्रेटेड आपको हैजर्ड लाइट स्विच भी मिलता है, यानी अगर आप साइड इंडिकेटर को थोड़ी देर प्रेस रखते हैं तो हैजर्ड लाइट ऑन हो जाती है। ये भी काफी सही लगा मुझे। राइट हैंडल बार पे इंजन किल ऑन ऑफ और पावर सेल्फ स्टार्ट स्विच आपको मिल जाता है। स्विचिंग क्वालिटी काफी प्रीमियम रखी गई है। अब यहाँ पे देखेंगे तो राइट साइड में आपको मिल जाता है यूएसबी चार्जिंग पोर्ट, जिसपे आपको एक कवर भी देखने को मिलेगा, तो पानी जाने के चांसेस काफी कम रहेंगे और मोबाइल फोन को आप आसानी से चार्ज कर पाएंगे। यहाँ पे इग्निशन स्विचेस भी आपको प्रोवाइड किया जाता है और यहीं पे आपको ग्लव बॉक्स भी प्रोवाइड किया जाता है। सेंटर में आपको एक हुक भी प्रोवाइड किया जाता है, जिसमें आप कोई छोटा मोटा कैरी बैग कैरी कर पाते हैं। अब यहाँ पे देखेंगे तो लेफ्ट साइड में आपको इसका फ्यूल टैंक देखने को मिलेगा। जी हाँ, जो इसका फ्यूल टैंक है वो पीछे से हटा के आगे की तरफ शिफ्ट कर दिया गया है, जैसा कि आपको jupiter 125 में देखने को मिलता है, सेम वही चीज आपको यहाँ पे भी मिलेगा। और इस पे ई ट्वेंटी की बैचिंग भी आप देख लीजिए तो श्योर हो जाइएगा कि लेटेस्ट ओबीडी टू मॉडल है, जिसमें एथेनॉल मिक्स वाला पेट्रोल पड़ेगा। फ्यूल टैंक कैपेसिटी भी काफी बेहतर है, लगभग 5.3 लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी भी आपको मिल जाएगी। और इसका जो टैंक का ढक्कन है उसे ओपन करने के लिए आपको इग्निशन स्विच को ही लेफ्ट साइड घुमाना पड़ेगा, जिससे आपका टैंक ढक्कन ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आप देख लीजिए, जैसे ही इग्निशन मैंने लेफ्ट साइड पुश करके घुमाया, यहाँ पे फ्यूल ढक्कन ओपन हो जाता है। लेग स्पेस काफी बेहतर है, लेग स्पेस से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम नहीं आती है। लंबी हाइट के हैं तब भी आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, छोटी हाइट के हैं तब भी आपको लेग स्पेस काफी बेहतर मिल जाएगा। लेग स्पेस से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम आपको नहीं मिलेगा। सीट कंफर्ट देखेंगे तो डुअल टोन फिनिश आपको सीट मिल जाएगी, काफी पफी और आरामदायक सीट आपको मिलती है। सीट कंफर्ट से रिलेटेड इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं आती है, कंफर्ट काफी अच्छा रखा गया है और सीट हाइट भी आपको काफी बेहतर मिलेगी। अब बूट स्पेस यहाँ पे देखेंगे तो बूट स्पेस आपको यहाँ पे काफी ज्यादा देखने को मिलने वाला है। यहाँ पे देख लीजिए, दो हेलमेट रखने भर का आपको यहाँ पे बूट स्पेस देखने को मिल जाएगा। बूट स्पेस के मामले में इस स्कूटर में आपको बूट स्पेस जितना मिलता है वो आपको अदर ब्रांड की किसी भी स्कूटर में इतना बड़ा बूट स्पेस आपको नहीं मिलेगा। और उसकी वजह यह है कि जो इसका फ्यूल टैंक था वो पीछे से हटा के आगे शिफ्ट कर दिया गया है, जिसकी वजह से बूट स्पेस इसका आपको काफी ज्यादा देखने को मिलता है। आगे आपको ब्लैक कलर का स्ट्रॉन्ग ग्रैब रेल मिल जाता है जो कि काफी अच्छी पकड़ प्रोवाइड करता है। साइड का जो पैनल है ये आपको मेटल का देखने को मिलेगा। साइड पैनल पे jupiter की branding three D embossed chrome finish के साथ आपको मिल जाएगी। प्रीमियम क्वालिटी का आपको पेंट फिनिश देखने को मिल जाएगा, ग्लॉसी फिनिश मिल जाता है जो कि देखने में काफी प्रीमियम लगता है। 113.3 cc का four stroke single cylinder fuel injection B S six phase two engine इसमें आपको मिलेगा। तो B S six phase two engine है, इंजन काफी रिडिफाइन हो चुका है। 5.9 किलोवाट की मैक्स पावर मिलेगी 6500 आरपीएम पे और 9.8 न्यूटन मीटर का मैक्स टॉर्क मिल जाएगा 5000 आरपीएम पे विथ असिस्ट और 9.2 न्यूटन मीटर का मैक्स टॉर्क मिल जाएगा 5500 आरपीएम पे विदाउट असिस्ट। पावर और टॉर्क काफी बेहतर है, पावर और टॉर्क से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम नहीं आती है। अच्छी चीज ये है कि इसमें आपको किक भी देखने को मिलता है, तो गौर कर लीजिएगा अगर आप इसका टॉप वेरिएंट लेते हैं यानी डिस्क वेरिएंट लेते हैं तो उसमें किक हटा दिया गया है, बट इसके ड्रम वेरिएंट में आपको किक भी देखने को मिलेगी। तो इनकेस कभी बैटरी डाउन हो जाती है तो आप किक से भी इसे स्टार्ट करके ऑपरेट कर पाएंगे। टॉप मॉडल में किक नहीं मिलेगा, इस चीज का आप विशेष तौर पे नोटिस कर लीजिएगा। रियर सेक्शन का ब्रेक देखेंगे तो रियर सेक्शन में आपको 130 mm का ड्रम ब्रेक मिलेगा। रियर का टायर भी आपको 90 बाई 90 का 12 इंच का ट्यूबलेस टायर मिलेगा। जो रियर का सस्पेंशन है वो आपको हैंड एडजस्टेबल सस्पेंशन देखने को मिलेगा, जिसे आप तीन स्टेप तक अपने हाथ से ही एडजस्ट कर पाएंगे। फर्स्ट इन सेगमेंट में ये ऐसी स्कूटी हो जाती है जिसमें आपको हैंड एडजस्टेबल सस्पेंशन देखने को मिलते हैं। तीन स्टेप तक आप इसे एडजस्ट कर पाएंगे। सस्पेंशन क्वालिटी काफी बेहतर रखी गई है। रियर सेक्शन में देखेंगे तो रियर सेक्शन में TVS की ब्रांडिंग आपको मिल जाएगी three D embossed chrome finish के साथ में, ब्लैक और ब्लू कलर का कॉम्बिनेशन, डुअल टोनिंग जैसा फिनिश आपको मिल जाएगा। रियर का जो रियर सेक्शन का जो टेल लाइट है वो भी आपको फुल एलईडी सपोर्टेड ही देखने को मिलेगा, जो कि काफी प्रीमियम क्वालिटी का रखा गया है और इसी में इंटीग्रेटेड आपको साइड इंडिकेटर भी देखने को मिलेगा। तो कैसी लगी स्कूटर और कैसी लगी वीडियो कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो अपनी तरफ से लाइक और शेयर जरूर करिएगा। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में कुछ नए फ्रेश अपडेट के साथ। तब तक के लिए सभी दोस्तों को thank you, नमस्ते, जय हिंद।